Hello and welcome you world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently दुनिया भर में पाकिस्तान के एक मूव ने न्यूज़ बनाई है और दुनिया भर में पाकिस्तान के इस मूव की आलोचना भी हो रही है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये आर्टिकल, पाकिस्तान ने इम्पोज कर दिया है एक 830 डॉलर का एग्जिट फाइन, एग्जिट फी आप कह लीजिए, ऑन afghan refugees. इस पर दुनिया भर ने आर्टिकल पब्लिश किए हैं, चाहे ब्रिटिश मीडिया हो, अमेरिकन मीडिया हो, हर कोई आलोचना कर रहा है इस निर्णय की। ये कह रहा है कि ये किस तरीके का तर्क हुआ कि एक तरफ पाकिस्तान फोर्स कर रहा है afghan refugees को कि हमारा देश छोड़ के निकल जाओ, साथ ही साथ ये लोग ये भी कह रहे हैं कि afghan refugees को 830 डॉलर्स पे भी करने होंगे फॉर लिविंग पाकिस्तान। और वैसे यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि 830 डॉलर्स एक बड़ा अमाउंट होता है। इंडियन रुपीस में अगर हम देखें तो ये अमाउंट बन जाएगा रफली 69,000 समथिंग इंडियन रुपीस। पाकिस्तानी कंटेक्स्ट में अगर हम देखें, पाकिस्तानी रुपीस के हिसाब से ये अमाउंट 2,30,000 पाकिस्तानी रुपीस से भी ऊपर का अमाउंट है। तो इतना सारा पैसा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट क्यों चार्ज कर रही है afghan refugees से, स्पेशली एक ऐसे टाइम में जब पाकिस्तान ही ज़बरदस्ती afghan refugees को बाहर धकेल रहा है। वेल, ये टॉपिक बिल्कुल बेसिक से समझते हैं। ना यहाँ पर आप देख पाएंगे यह है एशिया का मैप और यह है हमारा प्यारा भारत। नाउ अफगानिस्तान में आप अगर देखो तो पिछले 3 से लेकर 4 दशक बहुत ज़्यादा मुश्किल इनके बीते हैं। लगातार यहाँ पर वॉर हुई है और रिसेंटली तालिबान ने यहाँ पर टेक ओवर कर लिया, जिसकी वजह से बहुत सारे अफगानी पाकिस्तान में चले गए थे। जी हाँ, बहुत सारे अफगानिस्तान के लोगों ने या तो लीगली या फिर इलीगल तरीके से बॉर्डर क्रॉस करी और आज के समय ये लोग पाकिस्तान में रह रहे हैं। नाउ सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, अफगान कम्युनिटी काफ़ी हद तक घुल मिल गई थी पाकिस्तान में, मगर तभी पाकिस्तान की गवर्नमेंट एक निर्णय ये लेती है कि अफगान कम्युनिटी को ये लोग वापस भेज देंगे। रीज़न ये लोग ये कहते हैं कि कई आतंकवादी हमले जो पाकिस्तान में हो रहे हैं उसका लिंक अफगान कम्युनिटी से मिला है। इनका कहना यह था कि कई बार जो आतंकवादी हमले होते हैं पाकिस्तान में तो उसके बाद जो ये आतंकवादी है ये अफगान कम्युनिटी वाले इलाकों में छुप जाते हैं, तो इनको ढूंढ पाना काफ़ी मुश्किल होता है। और उसके बाद से हमने ये देखा है कि पाकिस्तान ने एक बड़ा इनिशिएटिव स्टार्ट किया afghan refugees को अपने देश से बाहर निकालने का, और दुनिया भर में इस प्रोग्राम की बहुत आलोचना हुई है। कई बड़े हॉलीवुड एक्टर्स ने यह कहा है कि पाकिस्तान एक बहुत गलत काम कर रहा है। यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे हॉलीवुड एक्टर एंजेलिना जोली ने पाकिस्तान की काफी आलोचना करी है। ये कहा है अचानक से लाखों afghan refugees को देश से बाहर निकाल देना और ये एक्सपेक्ट करना कि ये एक तालिबान रूल्ड कंट्री में वापस चले जाएंगे, इनका कोई घर बार है नहीं है, ये बात कंफर्म ना करना, ये बहुत ज़्यादा एक इनह्यूमेन स्टेप है। और तो और आपने देखा होगा अभी रिसेंटली इंडिया में ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ। इस वर्ल्ड कप के दौरान पाकिस्तान अफगानिस्तान का एक क्रिकेट मैच भी हुआ था और उस मैच में जब अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को हराया ना, तो मैन ऑफ द मैच ने ओपनली, जो अफगानिस्तान के मैन ऑफ द मैच थे, उन्होंने ओपनली ये कहा कि मैं ये जीत डेडिकेट कर रहा हूं उन लोगों को जो आज के समय पाकिस्तान द्वारा निकाले जा रहे हैं, ज़बरदस्ती उनसे उनका घर ज़मीन छीना जा रहा है। तो दुनिया भर में आप अगर देखो, पाकिस्तान के इस निर्णय की बहुत आलोचना हो रही थी। ना अब पाकिस्तान ने हाल ही में क्या किया है कि जो लोग अफगानिस्तान जा रहे ना, उन पर एडिशनल 830 डॉलर्स की फीस और लगा दी है। अब यहाँ पे आप कहोगे वेट, ये समझ नहीं आया, ये जो हेडलाइन है डजेंट मेक सेंस, क्योंकि एक तरफ तो ये बताया जा रहा है कि जो afghan refugees है पाकिस्तान में, पाकिस्तान उनको निकालने की कोशिश कर रहा है, उसके ऊपर पाकिस्तान अब ये भी कह रहा है कि जी 830 डॉलर्स भी पे करो। How does this make sense? तो देखिए पाकिस्तान ये सब बहुत ज़्यादा सोच समझ के कर रहा है और मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा लो लेवल हरकत है। समझाता हूँ यहाँ पे हो क्या रहा है। पाकिस्तान में जो afghan refugees हैं उनमें से कई लोग तो बहुत ज़्यादा अनफॉर्चुनेट हैं, उन्हें वापस अफगानिस्तान में जाना पड़ेगा एक ऐसे टाइम में जब यहाँ पर तालिबान का राज है। वैसे अफगानिस्तान भी एक बहुत ही खूबसूरत देश है, बट जो एडमिनिस्ट्रेशन है यहाँ पे आज के समय उनका रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब है। तो वो लोग तो जा रहे हैं सीधा अफगानिस्तान, उनसे पाकिस्तान ये 830 डॉलर चार्ज नहीं कर रहा। पाकिस्तान ये कह रहा है कि जो afghan refugees इंटरनेशनल प्रोग्राम के अंडर विकसित देशों में जाएंगे ना, उनको ये पैसा पे करना होगा। ये मैं आपको समझाता हूँ क्या है। सिंस बहुत सारे जो afghan refugees है पाकिस्तान में, इनमें कई औरतें हैं, बच्चे हैं, कई जर्नलिस्ट हैं, कई स्कॉलर्स भी हैं, जी हाँ, कई यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स हैं, कई राइटर्स हैं, बहुत से लोग हैं, L G B T Q community के भी कुछ लोग हैं। तो ये लोग अगर अफगानिस्तान में जाते हैं ना, इनकी जान को बहुत ज़्यादा बड़ा खतरा होगा। तो इसलिए कई वेस्टर्न कंट्रीज ने, प्राइमरली यूएसए ने, कनाडा ने, उसके अलावा यूरोपियन यूनियन ने, इवन कुछ हद तक ऑस्ट्रेलिया ने, इन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसके अंडर हर कोई पाँच हज़ार या दस हज़ार afghan refugees अपनी कैपेसिटी के हिसाब से अपनी पॉपुलेशन में एब्जॉर्ब कर लेगा। तो बहुत सारे afghan refugees आज के समय जिनको पाकिस्तान से भेजा जा रहा है इन वेस्टर्न कंट्रीज में। तो पाकिस्तान की सरकार ने यह कह दिया है कि जो ये afghan refugees जाएंगे ना पश्चिमी देशों में, इनको ये एडिशनल 830 डॉलर्स पे करने होंगे पाकिस्तानी गवर्नमेंट को। क्यों? क्योंकि ये ओवर स्टे कर रहे थे। ये कह रहे हैं कि ये लोग अफगानिस्तान से आए पाकिस्तान में, फिर बिना परमिशन के रुके रहे यहाँ पर, तो इनको ओवर स्टे फी पे करनी होगी ना। ये देखो बहुत ज़्यादा एक अजीब सा काम है, क्योंकि यूएन डेजिग्नेटेड जो रेफ्यूजीज होते हैं उनसे इस टाइप की फीस चार्ज की नहीं जाती। ये आप कह लीजिए बहुत ज़्यादा एक लो लेवल की हरकत है, क्योंकि आप जब इनसे भी पैसे कमाने की कोशिश करते हो तो मतलब कि आप बहुत डेस्परेट हो पैसे के लिए। और पाकिस्तान के इन सब एक्शंस की वजह से हो क्या रहा है कि पूरी अफगान कम्युनिटी में, इवन मैं कहूँगा तालिबान में, पाकिस्तान की गवर्नमेंट के प्रति जो नफरत है ये लगातार बढ़ती जा रही है। और कई जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, जियो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, वो ये बात कह रहे हैं कि ये एक डिजास्टर इन मेकिंग हो सकता है। पॉसिबिलिटी है कि बहुत सारे अफगान कल को जाके अफगान तालिबान को ज्वाइन कर ले, पाकिस्तान तालिबान को ज्वाइन कर ले, क्योंकि इनके पास नौकरी होगी नहीं, इनके पास ना शेल्टर होगा, इनके मन में बस गुस्सा होगा कि छोटा सा घर बार था, दुकान थी पाकिस्तान में, ये मुझसे छीन ली गई, ज़बरदस्ती मुझको फेंक दिया गया अफगानिस्तान में। तो कई लोग गुस्से में आकर ना ऐसे ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं और पाकिस्तान में जो आतंकवादी हमले हैं ये बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं, स्पेशली अगेंस्ट देयर गवर्नमेंट। और एक बार को मैं यहाँ पर कहूँगा कि इमरान खान जब पावर में थे तब इनकी थोड़ी बहुत ठीक पॉलिसी थी अफगान रेफ्यूजी इशू को लेकर। इन्होंने एक बार को यह कह दिया था कि जो भी afghan refugees पाकिस्तान में हैं इनमें से 1.5 मिलियन लोगों को पाकिस्तान नागरिकता दे देगा। ये एक बड़ा बयान था उस टाइम के हिसाब से। हालांकि बाद में इमरान खान ने इस पर कुछ किया नहीं। हालांकि इमरान खान की पार्टी के लोग कहते हैं कि आर्मी ने कभी इमरान खान को अलाउ नहीं किया कि ये सिटीजनशिप दे पाए। और यहाँ पे आप देख पाओगे Imran Khan made lives of Afghan refugees miserable amid false promise of granting full citizenship. तो इमरान खान की सरकार ने भी वादा किया था कि नागरिकता दे देंगे, बट, uh, कुछ इसका हुआ नहीं है। इसका ब्लेम भी इवेंचुअली आर्मी पे ही जाता है कि अगर इमरान खान को कंप्लीट पावर होती तो ये क्राइसिस इतना ज़्यादा उभर के ना आता, ये सारे रिफ्यूजीज़ को नागरिकता दे देते। हालांकि इसका एक काउंटर आर्ग्यूमेंट ये है कि इससे पाकिस्तान की इकोनॉमी पर बोझ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता। तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि ये पूरा निर्णय कितना अजीब है। आप इमेजिन करके देखो, वॉर से सताए हुए लोगों को आप पहले कहते हो कि जी हम नागरिकता देंगे, उनको उम्मीद देते हो, फिर कहते हो कि नहीं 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 आप वापस निकल जाओ अपने देश में। अब उनसे ये भी कहते हो कि पैसे दो निकलने के। वेरी बैड, ये आप कह सकते हैं बैड कर्म कहते हैं कि जो आप, अ, इनवाइट करते हैं ना, अ, वैसे काम है पाकिस्तान के। तो अभी इस टॉपिक से रिलेटेड देखिए बहुत सी डेवलपमेंट्स होंगी, कुछ मेजर डेवलपमेंट होती है तो मैं आपके लिए बाद में एक अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में इनमें से किस कंट्री ने डिक्लेयर कर दिया है लश्कर तैयबा को एक आतंकवादी संगठन? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, नॉर्थ कोरिया, यूएसए, चाइना या फिर इसराइल। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। इस टॉपिक पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, तो आपको पता होना चाहिए इसका आंसर। जो लोग सही आंसर करेंगे कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं। और, अ, unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय। ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट डिस्काउंट। तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर, अ, कोर्स ओपन करके you can use the code PD10 और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.